ओम सिरी गनी शायनम दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 जनवरी मंगलवार के रासी फलक के बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दियां उत्पन कर सकते हैं जो आपके भविश्य के लिए काफिल लाबदाइक साबित होंगे दोस्तों साथी साथ आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभाव ना हैं धन के निवेस संबंदित कारों पर आज आप विशे सुरूप से ध्यान दें लाबदाइक समय आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सदियो प्योग करें दोस्तों कर्म धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित कारों के परती आज आपका रुजहान रहेगा किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से छानवीन करें इस से आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़ेगा बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तु संबंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें दोस्तों किसी मित्र के मुशीबत के समय में आज आप उसका सहयोग करेंगे जिससे आपको आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्दान्तों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का आशिरवाद और इसने आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापों के पिरती आज आपका रुजहान रहेगा जरुतमंदों की साहिता में भी आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तों आपके श्वयभाव में एक कारण ही गुसा या उग्रता आने से अचानक ही बनते बनते कामों में विग्न पड़ जाता है इसलिए आत्म अवलोकन करना आवश्चक है और अपनी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर लें दोस्तों बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दर्सन देने की आपको आवश्चकता है मकान वे गाड़ी से संबंदित काग जादों को आप बहुती अधिक समाल कर रखें उनके खोने या रख कर बूलने की आज संबहवना बन रही है दोस्तों अपने खर्चों को सीमित रखें नहीं तो बजट बिगड सकता है किसी नजिदी की रिष्टेदार से आपकी जिद की वजए से संबंद खराब होनी की भी आसंग का है दोस्तों अपने स्वबाव में लचीला पन रखें तता रिस्तों की मरियादा का भी आपको ध्यान रखनी की आवश्शकता है दोस्तों संतान की किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहेगी परंतु आपकी समस्दारी वे सूजबूज से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहे कि भावुकता में आकर कोई भी निर्ण ना लें वेवारिक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तो विरोधी आपके लिए आज कुछ मुस्किलें पैदा कर सकते हैं परंतु आप अपना आत्म विश्वास बनाए रखें आपको विजय हासिल होगी दोस्तो साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुस्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिससे आपका मांसिक तनाव बढ़ सक प्रेम संबंद में किसी प्रकार की खटास उत्पन होनी की संभावना बन रही है अपने वहवार को आप सयमित रखें दोस्तो अपने प्रतेक कारे में जीवन साथी की सला लेना आपके केई कारे को पूरा करने में मदद करेगा प्रेम संबंदों में भी परिवारिक शुकर और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे दोस्तों घर के किसी भी मुद्दे को आपस में बैठ कर सांती पूर्ण तरीके से सुल जाएं और माहोल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम भी बनाएं इस से आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे औ और आपके प्रेम जीवन में काफी गहराई आएगी और आपका वैवाएक जीवन काफी खुसनुमा बना रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों कारेच छित्र में कोई भी काम करने से पहले किसी अनुबब व्यक्ति की सल आवश चले क्योंकि कुछ निर्ने गलत होने की आज आशंका है विद्ध्यार्तियों को भी कहीं नोकरी संबंदित विबागिय परिक्षा में मन मुताविक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं किसी विशिष्ट व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सलां आपके वैव नोकरी पेशा व्यक्ति को कोई उपलब्दी मिलने के योग आज बन रहे हैं जिससे उनको काफी खुसी का अनुबव होगा दोस्तों वैवसाइक उदेश्यों को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संबव हैं अगर किसी नए कारे की सुरुवात की हैं तो अब उसके उ हैनत के अनुब आज फल दायक पर नाम प्राप्त होंगे परन्तु मार्केटिंग वे भार के कारों को आज इस्तगित रखें किसी नजदी की मित्र की सला पर गंभीरता से विचार करें तोकि यह सला आपके लिए काफी फायदेवन्द साबित हो सकती हैं दोस्तों बात कर ल अपने दिन चरिया विवस्थित रखें और आयरुवेदिक चीजों का भी अधिक से अधिक आप शेवन करें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजान योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद शिरी राम लिखी लाल रंग की दोहजा जिया दोस्तों आपको लाल रंग की दोहजा लेनी हैं जिस पर प्रभू शिरी राम का नाम लिखा हो इसके बाद आप इस दोहजा को भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाकर भगवान मनों काम नहीं मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे और आपको ऐसा करने से सीग रही सुब फरो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त करने बहुत यसानी से बनते चले जाएं से कमेंट्स बोक्स में जय बजरंग बली अबस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद